हेलो बच्चा पार्टी, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ARYA COACHING में। जैसा कि आप जानते हैं, आप यहां पर पढ़ते हैं इंटरमीडिएट की मैथ और फिजिक्स की क्लासेस बहुत ही सरल और यूनिक तरीके से। तो आज उसी कड़ी में हम आपके लिए लेके आए हैं फिजिक्स की चैप्टर नंबर टू का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो कि है आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा का सूत्र। आप सभी को इसका फॉर्मूला पता होगा, सूत्र आपको पता होगा, U is equal to half C V square या फिर U is equal to one by two C V square, आप सब जानते होंगे। लेकिन आज हम इसके डेरिवेशन को विस्तार से समझेंगे। अगर आप कहीं पढ़ रहे थे, आपको भैया नहीं समझ में आ रहा था, तो आज आपको समझ में आएगा। टेंशन नहीं लेना, क्योंकि यही एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको कॉन्सेप्ट को क्लियर करके पढ़ाया जाता है और जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो आपको उस सब्जेक्ट से प्यार हो जाता है, आपको वो सब्जेक्ट अच्छी तरह से समझ में आने लगता है। तो चलो आज की क्लास को हम शुरू करेंगे, लेकिन आज की क्लास को शुरू करने से पहले एक बात मैं आपसे जरूर कहूंगा कि भाई अगर हमारी क्लासेस आपको पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक करके जाया करो, शेयर कर दिया करो अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप कंटिन्यूसली आगे के वीडियोस भी पाते रहना चाहते हैं, यहां पर अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो भैया चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन अगर आप पाना चाहते हैं तो भैया बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए, जिससे आपको आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और यहां पर आप कंटिन्यूसली अच्छी तरह से पढ़ाई कर पाएंगे। ठीक है, चलो आज की क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे स्थितिज ऊर्जा का मतलब क्या होता है, आखिर स्थितिज ऊर्जा है क्या, और उसके बाद में हम लोग इसके डेरिवेशन को करेंगे। लेकिन डेरिवेशन को करने से पहले मैंने हजार बार कहा होगा और मैं हर क्लास में ये बात कहता हूं कि डेरिवेशन को करने के लिए उससे पहले क्या क्या जानकारी होनी चाहिए, पहले हम वो जानकारियां लेते हैं और उसके बाद में डेरिवेशन की शुरुआत करते हैं। भाई डेरिवेशन तो हमारा दो मिनट का है, दो मिनट में आप कर दोगे, समझाने में मुझे जो भी समय लगे वो अलग बात है, लेकिन डेरिवेशन आप दो मिनट में कर दोगे। लेकिन लेकिन कॉन्सेप्ट को क्लियर करना, बेसिक से आपको समझाने में थोड़ा समय तो लगेगा, इसलिए धैर्य के साथ में इस वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करिएगा। शुरू करते हैं आज के क्लास को। सबसे पहले समझते हैं भैया स्थितिज ऊर्जा का मतलब क्या है। ठीक है भाई, स्थितिज ऊर्जा क्या होता है, स्थितिज ऊर्जा क्या होता है याद रखिए, स्थितिज ऊर्जा का शाब्दिक अर्थ है किया गया कार्य। क्या है स्थितिज ऊर्जा का शाब्दिक अर्थ है किया गया कार्य। अगर आपने कार्य ज्ञात कर लिया तो वही कार्य स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। कार्य ही स्थितिज ऊर्जा है। आप ऐसे याद रखिए कि कार्य ही स्थितिज ऊर्जा है। अच्छा, कार्य ही स्थितिज ऊर्जा है तो भैया आवेशित चालक में कौन सा काम किया जाएगा? अरे भाई किया जाएगा, जब चालक को आवेश नहीं था, जब चालक पर आवेश नहीं था उस समय तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन जब चालक को आवेश दिया जा रहा होगा, चालक को आवेशित किया जा रहा होगा, तो आवेशित करने में कुछ कार्य किया जाएगा। कार्य मतलब कुछ ऊर्जा व्यय की जाएगी। तो आवेशित करने में जो ऊर्जा व्यय की जाएगी, आवेशित करने में जो कार्य किया जाएगा, वही कार्य अर्थात वही व्यय की गई ऊर्जा ही उस चालक की क्या कहलाएगी, स्थितिज ऊर्जा कहलाएगी। तो कहने का मतलब यह है, जब किसी चालक को आवेशित किया जाता है तो आवेशित करने में कुछ ऊर्जा व्यय करनी पड़ती है और वही व्यय की गई ऊर्जा क्या कहलाती है भैया, उस आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। तो बेसिक बेसिक आप ये याद रखिए दिमाग में कि भैया किया गया कार्य ही स्थितिज ऊर्जा होती है। ओके, तो अब हम इस डेरिवेशन पर आते हैं। भाई अगर आप डेरिवेशन करना चाहते हैं तो आपको पहले से क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए, सबसे पहले तो हम वही बातें करेंगे क्योंकि हर वीडियो में ऐसा ही हम लोग करते हैं, ठीक है। तो भाई शुरू करते हैं। पहली बात आपको पता होना चाहिए कार्य का सूत्र विभवांतर और आवेश के पदों में, क्योंकि कार्य ही तो हमें अल्टीमेटली निकालना है। क्या निकालना है? कार्य, क्योंकि स्थितिज ऊर्जा का मतलब तो कार्य ही है, तो कार्य हमें निकालना है तो कार्य का सूत्र भी पता होना चाहिए। कार्य का सूत्र, कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन आपको नहीं बताना है। यहां पर आवेशित किया जा रहा है और जब किसी चालक को आवेशित किया जाता है तो उसका विभव धीरे धीरे बढ़ता है, समझ रहे हो ना। जब किसी चालक को आवेशित किया जाता है तो उसका धीरे धीरे विभव बढ़ता है। तो हमें कार्य का फार्मूला आवेश और विभव के पदों में चाहिए। और सबसे पहली बात यही आपको जानना है, आवेश कार्य का फार्मूला, W का फार्मूला किसके पदों में, आवेश और विभव के पदों में क्या होता है, Q into we. अगर आपको यह फार्मूला नहीं पता था तो भैया आज पता कर लीजिए, और आपको पता ही होगा क्योंकि आपने वैद्युत विभव पढ़ा होगा तो V बराबर में W बटे Q आपको पढ़ाया गया होगा। यहां से W बराबर निकालोगे, Q और V का गुणा हो जाएगा, तो W बराबर Q into we. ये आपको फॉर्मूला कार्य का है। इसको अगर मैं हिंदी में लिखूं तो लिखेंगे कार्य बराबर क्या है, आवेश, आवेश गुणे विभव, यही है। और भैया ये फार्मूला याद रखिएगा, बाद में आपसे पूछने वाला हूं, अगर नहीं बता पाए तो समझ लो क्या करेंगे हम, क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं यार, आप वहां बैठे हो, अपने घर में बैठे हो, हम यहां बैठे बैठे नहीं यार, पढ़ा रहे हैं, ठीक है, कर तो नहीं सकते हैं लेकिन मन में तो सोच ही सकते हैं कुछ, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो W बराबर Q into we मतलब कार्य बराबर आवेश गुणे विभव, ये फार्मूला आपको याद रखना है, याद रखना है, याद रखना है। अगर नहीं याद है तो भैया आपको फिर समझ में नहीं आने वाला, याद कर लो, ठीक है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। दूसरी चीज आपको क्या पता होनी चाहिए और इस डेरिवेशन को करने के लिए, दूसरी चीज यार धारिता का सूत्र बेसिक वाला, C बराबर Q अपान V, किसको नहीं पता भाई, सबको पता है, C बराबर Q अपान V। अगर मैं कहूं Q क्या होगा तो Q बराबर में CV, अगर मैं कहूं V क्या होगा तो V बराबर में Q अपान C। इसमें कुछ अलग अलग मैंने नहीं लिखा है, यहां पर Q, C बराबर Q अपान V था, अगर आपसे Q पूछेगा तो क्या करोगे, C और V की गुणा, तो Q बराबर CV हो जाएगा। अगर आपसे कोई V पूछेगा तो V आप यहां कर दोगे, C बटे में कर दोगे, तो V बराबर में Q अपान C मैंने यहां पर लिख दिया है। तो ये आप, आप याद रख सकते हैं। एक याद रख लो यार, सारे याद रखने की थोड़ी जरूरत है आपको, ठीक है। आप इंटेलिजेंट बच्चे हैं और इंटेलिजेंट बच्चे सारे नहीं याद रख सकते, हम बस कॉन्सेप्ट से ये सारे निकाल लेते हैं। एक पता है तो अन्य सारी चीजें निकाल ली, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से निकाल सकते हो, ठीक है भाई। मैंने क्या बताया, ये दोनों चीजें आपको पता होनी चाहिए। अगर पता है तो अब ध्यान से देखिए, आज हम क्या करने वाले हैं, इसके डेरिवेशन को u is equal to half C V square को बहुत आसानी से सीखने वाले हैं। भैया धैर्य के साथ में देखना। हाँ मैंने बताया है कि अगर ये वीडियो पसंद आ जाए, आपको सीखने को कुछ मिलता है, अगर आप सीख जाते हैं, क्लास को खत्म होते होते देखेंगे आप ये डेरिवेशन करने लगे हैं, अपने आप करने लगे हैं, आप बंद कर देंगे सारी किताबें, आप बंद कर देंगे हमारी क्लास को, और उसके बाद में रजिस्टर उठाएंगे और अपने आप उस डेरिवेशन को कर डालेंगे। और अगर कर देना भाई तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और साथ ही साथ में अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया कर देना, अपने दोस्तों से करवा देना, क्योंकि आपके सपोर्ट की हमें इस समय जरूरत है भाई, जरूरत है। इसलिए हमें सपोर्ट करने के लिए कम से कम यार लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो आगे की बात करते हैं। ये दोनों बातें पता हो गई क्या? कौन सी बातें, कौन सी बातें भैया? कार्य, कार्य का सूत्र हमें पता हो गया विभवांतर और आवेश के पदों में W बराबर Q इंटू we, मतलब कार्य बराबर आवेश गुणे विभव, पता हो गया। दूसरी चीज आपको C बराबर Q अपान V, ये सूत्र पता हो गया, पता हो गया। हाँ, अगर ये दोनों चीजें पता हो गई हैं तो अब शुरू करते हैं कॉन्सेप्ट को समझना। डेरिवेशन तो दो मिनट का है, लेकिन समझाने में थोड़ा समय लगेगा और फील करके समझेंगे तब आप भूलेंगे नहीं, क्योंकि हमें पता है ना कि जब आप किसी चीज का कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं समय लग सकता है, लेकिन जब आपके दिमाग में वो चीज सेट हो जाती है तो फिर आप लंबे समय तक भूलते नहीं हैं। आज आपको मैं अभी डेरिवेशन करवा दूं, तुरंत दो मिनट में हो जाएगा, डेरिवेशन करने में समय नहीं लगेगा। बहुत सारे लोग करवाते भी हैं भैया, दो मिनट में आते हैं, डेरिवेशन करवा के चले जाते हैं। बच्चे कहते हैं अरे सर ने तो बहुत छोटे में करवा दिया। भाई छोटे में करवा दिया, हम भी करवा सकते हैं, लेकिन, लेकिन भाई उसमें कॉन्सेप्ट आप नहीं समझ पाओगे, आप फील नहीं कर पाओगे। तो आपको तुरंत तो याद हो जाएगा, लेकिन जब दस दिन बाद आपसे वही चीज डेरिवेशन पूछा जाएगा तो यार कहोगे कि क्या लिखा था सर ने, आपको वो याद आएगा, आपको नहीं याद आएगा अपना कॉन्सेप्ट क्या था, क्योंकि आपने याद किया है, समझा नहीं है। और याद करने वाला भैया कितनी दिनों तक याद रख सकते हो, कितने दिनों तक याद रख सकते हो? अगर आपकी गर्लफ्रेंड आपको धोखा देके चली जाए तो आप महीने भर के बाद में उसको भी भूल जाते हो। तो ये पढ़ाई जो आपको सबसे कठिन लगती है उसको तो आप पांच छह दिन भी <laughs> याद नहीं रख सकते, भूल जाओगे। और भूलने की बीमारी तो यहीं से शुरू हुई है। बच्चे कहते हैं सर हम पढ़ते हैं, आगे आगे याद करते हैं, पीछे पीछे भूलते जाते हैं। यार याद करते हो तभी भूल जाते हो, याद करोगे तो भूलोगे जरूर, जिसको याद करोगे उसे भूलोगे, ठीक है। लेकिन, लेकिन जब आप किसी को समझोगे तो वो जिंदगी भर याद रहेगा, कॉन्सेप्ट क्लियर करोगे तो जिंदगी भर याद रहेगा। इसलिए हम हजार बार कहते हैं भैया कॉन्सेप्ट क्लियर करो, याद करने के चक्कर में मत रहिए, क्योंकि फिजिक्स को याद किया ही नहीं जा सकता। भाई फिजिक्स को कैसे आप याद कर सकते हो, इतने सारे डेरिवेशन, इतनी सारी परिभाषाएं, कैसे आप याद रख सकते हो इतने दिमाग में, कैसे याद कर पाओगे? नहीं याद कर सकते। कॉन्सेप्ट क्लियर करोगे सब कुछ अपने आप क्लियर हो जाएगा, अपने आप सब कुछ करने लगोगे। इसलिए भाई रट्टाफिकेशन छोड़िए और अपनाना है आपको कॉन्सेप्ट को समझना, कॉन्सेप्ट को समझिए। चलो शुरू करते हैं आज की क्लास को। क्लास क्या शुरू तो पहले से है, हमें क्या करना है, डेरिवेशन शुरू करना है। भाई हमने ये दो सूत्र बताए हैं, इनको याद रखना, मैं आपसे पुनः पूछूंगा अभी, ठीक है। चलो आइए, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमने बताया कि जब किसी चालक को आवेशित करने में जो ऊर्जा व्यय की जाएगी उसे हम क्या कहेंगे। तो किसी चालक को आवेशित करने में जो ऊर्जा व्यय की जाएगी उस ऊर्जा को हम क्या कहने वाले हैं, चालक का स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। वही क्या होगी, चालक की स्थितिज ऊर्जा। लेकिन हमने हजार बार यह भी कहा होगा आपसे, अब यार हजार बार कहा हो या फिर दो तीन बार कहा हो, लेकिन कहा तो है। क्या कहा है कि फिजिक्स में डायरेक्ट पूरा काम एक बार में कभी नहीं करते, छोटा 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 जो भी काम है छोटे छोटे भागों में बांट लिया जाता है। तो हम यहां पर क्या करने वाले हैं, आवेश चालक को आवेशित करना है, और आवेशित करने के लिए हमें चालक को क्यू आवेश देना है। कितना आवेश देना है भाई, हम चालक को क्यू आवेश देना चाहते हैं, लेकिन क्यू आवेश चालक को डायरेक्ट एक बार में नहीं देंगे। हम क्या करेंगे, क्यू आवेश के छोटे छोटे पार्ट कर लेंगे। और भैया याद रखना, जब किसी चाल किसी भी चीज के छोटे छोटे पार्ट करते हैं, छोटा सा अंश लेते हैं, तो उसके लिए फिजिक्स में डी का इस्तेमाल करते हैं। चैप्टर नंबर वन में भी मैंने आपको बताया था। तो छोटा सा आवेश मैं लिखूंगा डी क्यू से, किससे लिखूंगा, डी क्यू से। तो सिंपल बात है, जब किसी चालक को आवेशित करेंगे तो पहला आवेश हमने छोटा सा दे दिया कि कोई चालक है मान लिया, ठीक है, एक चालक पर मैंने छोटा सा आवेश दिया पहले, तो इसका विभव पहले मान लिया चालक का विभव क्या था, जीरो था, ये विभव था जीरो, ठीक है। आवेश हमने दिया एक, पहला आवेश जब हमने दिया छोटा सा पार्ट, ठीक है, तो उसका विभव थोड़ा सा बढ़ गया, थोड़ा सा बढ़ गया होगा, मुझे नहीं पता कितना हो गया होगा, लेकिन कुछ ना कुछ बढ़ गया होगा, we one मान लिया, हो गया, ओके। इसके बाद में फिर एक आवेश दिया जाएगा, छोटा सा पार्ट फिर दिया जाएगा, तो फिर विभव बढ़ जाएगा, we to हो जाएगा। फिर तीसरा आवेश दिया जाएगा, फिर विभव थोड़ा बढ़ जाएगा, और लगातार विभव बढ़ता रहेगा। अंत में जब अंत वाला भाग दे देंगे, इस चालक पर टोटल आवेश ये Q पहुंच जाएगा, अर्थात चालक का आवेश हो जाएगा जब Q, तो उस स्थिति में चालक का विभव लास्ट में मान लिया कि V हो गया।
पहले चालक का विभव कितना था? जब आवेश नहीं दिया गया था शुरुआत में चालक का विभव कितना था? भैया पसीना आ रहा है, समझ लो पसीना आ रहा है आपको। साढ़े दस बजे मैं रात के क्लास शूट करता हूं आपके लिए, यार मेहनत करता हूं, इसलिए सपोर्ट जरूर कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं किया है तो। मैं कहां था, यहां आ जाओ, बहुत प्रमोशन करने लगते बीच में, जरूरत है यार इस समय, इसलिए ठीक है। चलो आइए, मैंने क्या बोला, जब मैंने आवेश, जब आवेश नहीं दिया था चालक को तो उसका विभव था जीरो, ओके, जीरो विभव था शुरुआत में, इसका विभव कितना था, जीरो। लेकिन छोटे छोटे आवेश देते देते धीरे धीरे विभव बढ़ता गया और Q आवेश पूरा जब देने के बाद इसका विभव हो गया है V, ठीक है। शुरुआत में विभव कितना, जीरो, अंत में विभव कितना, V, okay. तो यहां पर हम अगर आपसे पूछें कि Q आवेश जो दिया गया है यह Q आवेश किस विभव पर दिया गया है, तो आप कहेंगे V विभव पर ना, V विभव पर कैसे, जीरो विभव पर ना, जीरो विभव पर नहीं। Q का छोटा सा पार्ट जीरो विभव पर भी दिया गया था शुरुआत में। जब दूसरा आवेश का पार्ट दिया गया था तो विभव V1 हो चुका था, तो वो V1 विभव पर दिया गया था। तीसरा आवेश का पार्ट V2 विभव पर दिया गया था और चौथा आवेश का पार्ट V3 विभव पर दिया गया था। इसी प्रकार सारे पार्ट देने के बाद लास्ट वाला आवेश का पार्ट V विभव पर दिया गया था। इसका मतलब यह हुआ कि भैया ये जो Q आवेश टोटल है, ये Q आवेश बहुत सारे विभवों पर अलग-अलग दिया गया है। तो हमें अगर एक कोई विभव लेना हो, कोई एक विभव लिखना हो, तो हम क्या लिखेंगे, तो हम लिखेंगे इन सभी विभवों का औसत ले लेंगे। क्या ले लेंगे, औसत। और किसी विभव का औसत, विभव का औसत हम कैसे निकालेंगे, औसत निकालने के लिए एक बेसिक ट्रिक आपको बताते हैं भैया, ध्यान से समझना। मैंने बताया ना फील, अभी मैं आपको शॉर्टकट भी बता दूंगा, आप आराम से कर लोगे डेरिवेशन को, एक मिनट लगेगा आपको इस डेरिवेशन को करने में। लेकिन मैं जो आपको समझाना चाह रहा हूं, फील करवाना चाह रहा हूं, यार फील कर लो, ध्यान से समझ लो। मैं अगर कहूं आपसे कि दो चार छह आठ दस, ठीक है, बारह चौदह, या चलो दस ही तक लेते हैं, ज्यादा लंबा ना करने को। मैंने कहा कि चलो इनका औसत बता दो भाई, तो औसत कैसे निकालोगे? औसत का मतलब होता है भैया कुल पदों का योगफल बटे पदों की संख्या, आपने पढ़ा ही होगा औसत। तो भैया दो चार छह आठ दस सबको जोड़ोगे कितना हो जाएगा, दस आठ अठारह, अठारह छह, अठारह छह चौबीस, चौबीस और कितना हो जाएगा, चौबीस चार अट्ठाईस, दो तीस, तीस हो जाएगा। और कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच से भाग कर दोगे तो ये हो जाएगा औसत पाँच, औसत पाँच आ गया। तो अगर इन सबको जोड़ने, जोड़ करके और उनका बटो पदों की संख्या से भाग कर देंगे तो औसत निकल आता है। लेकिन औसत निकालने का एक छोटा बेसिक तरीका भी है, और इससे छोटा तरीका है, अगर एकांतर क्रम में बढ़ रही हैं संख्याएं या घट रही हैं संख्याएं, ऐसी कंडीशन में औसत निकालते समय पहले वाली संख्या और बाद वाली संख्या को जोड़िए और उसका आधा कर दीजिए।
शायद मैंने कुछ गलती कर दी है भाई, गलती कर दी ना, गलती कर दी। क्या गलती कर दी? दो चार छः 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 बारह बारह आठ बीस दस तीस, दो चार छः आठ दस तीस, और तीस, और ये संख्याएं कितनी है? पांच, और काटेंगे यार छह बचेगा यार। बुद्धू बुद्धू, मैं अपने आप को मास्टर कहता हूं और इसको कैंसिल करके पांच लिख रहा था, समझ लो यार। कोई नहीं, गलतियां हो ही जाती हैं, सबसे हो जाती हैं यार, मुझसे थोड़ी, ठीक है। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, औसत निकालने का एक तो ये बेसिक तरीका है कि भैया कुल पदों का योगफल बटे पदों की संख्या करेंगे, औसत निकल आएगा, ये औसत आ गया आपका। एक दूसरा तरीका, बेसिक छोटा वाला तरीका क्या है कि पहली संख्या और दूसरी अंत वाली संख्या को जोड़ करके आधा कर दो, दो प्लस दस दोनों को जोड़ो और आधा कर दो, तो बारह बटे दो बराबर क्या आ जाएगा, छः। उत्तर वही आया जो इससे आया था वही इससे आया। अगर एकांतर क्रम में संख्याएं बढ़ रही हैं, बराबर बढ़ रही हैं हर बार, दो फिर चार फिर छह फिर आठ फिर दस, दो दो बढ़ता जा रहा है, तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, पहली और अंत वाली को जोड़ करके आधा कर देते हैं, औसत निकल आता है। तो हम क्या करेंगे भैया, यहां पर हमें औसत निकालना है, औसत निकालना है इन सभी विभवों का। तो औसत विभव कैसे निकालेंगे, औसत विभव निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अभी ध्यान से अच्छा अच्छा लिख देंगे, परेशान ना हो, ठीक है। औसत विभव निकालने के लिए क्या करेंगे हम, औसत विभव निकालने के सबको नहीं जोड़ेंगे, पहले वाले और लास्ट वाले को जोड़ेंगे, आधा कर देंगे, अर्थात V बटे दो। औसत विभव क्या हो गया, V बटे दो। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए। अगर आप समझ रहे थे तो नहीं होनी चाहिए। अब मैं अच्छा अच्छा लिख करके आपको पूरी बात समझाता हूं, जरा समझिए। मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा कि माना, मैं विस्तार से लिखता हूं, ध्यान से ध्यान से ध्यान से देखिए। माना किसी चालक का, किसी चालक का प्रारंभ में, मैं इतने में लिखता हूं आधे आधे पार्ट में, प्रारंभ में क्या वैद्युत विभव, विभव शून्य था, ओके। प्रारंभ में वैद्युत विभव कितना था, शून्य था, तथा, तथा Q आवेश देने के बाद, Q आवेश देने के, मार्कर बदल लेता हूं, देने के बाद उसका विभव शून्य से बढ़कर कितना हो गया, शून्य से बढ़कर V हो जाता है। अरे भाई कहानी लिख रहे हैं जो अभी हमने सुनाई थी। माना कोई चालक था जिसका पहले प्रारंभ में विभव क्या था, जीरो था, शून्य था, लेकिन जब Q आवेश दिया जाएगा तो उसका विभव जो है जीरो से बढ़कर के कितना हो गया है, Q हो गया है। तो अब इस चालक का औसत विभव क्या हो जाएगा, अतः, अतः चालक का, चालक का औसत विभव, औसत विभव, भैया औसत विभव का फॉर्मूला क्या होगा? औसत विभव V बराबर क्या होगा? औसत विभव, सॉरी औसत विभव, ध्यान से देखिए, औसत विभव कैसे निकालेंगे? पहले वाले आवेश और लास्ट वाले आवेश को जोड़ करके आधा, तो हमारा जो औसत विभव निकलेगा, औसत विभव निकलेगा वो क्या निकल के आएगा? V बटे दो। भाई एक समीकरण निकाल लिया, औसत विभव निकाल लिया, आवेश कितना दिया गया है? Q, तो Q आवेश देने में किया गया कार्य कितना होगा? क्योंकि बेसिकली आपको स्थितिज ऊर्जा निकालनी है, स्थितिज ऊर्जा मतलब कार्य, तो कार्य ही तो निकालना है, कार्य का सूत्र लगा लो, ठीक है। तो लिखेंगे अतः चालक को Q आवेश देने में किया गया कार्य, ठीक है, यहां पर लिखते हैं अतः, लाल वाला दिख रहा है क्या? अतः चालक को Q आवेश देने में, आवेश देने में किया गया कार्य। भैया कार्य का सूत्र क्या होगा? तो अभी मैंने आपको शुरुआत में याद करवाया था, अगर नहीं याद है तो समझ लो आप बहुत बेकार इंसान हो भाई, लेटे लेटे ना पढ़ो, बैठ करके हमेशा वीडियो देखा करो, ठीक है, वेट बैठ करके। तो चालक को क्यू आवेश देने में किया गया कार्य, अगर लाल वाला ना दिख रहा हो आपको तो मेरी आवाज सुन लेना, ठीक है। चालक को देने, क्यू आवेश देने में किया गया कार्य, कार्य का फॉर्मूला W बराबर क्या होता है? Q into V. अभी मैंने आपको लिखवाया था, लेकिन मैं हिंदी में लिखूंगा क्योंकि V की जगह पर V by two होगा, औसत विभव यहां पर लिया जाएगा। तो कार्य बराबर क्या होगा? कार्य W बराबर आवेश, मैंने हिंदी में भी तो लिखवाया था, आवेश गुणे विभवांतर, तो यहां पर आवेश गुणे औसत विभवांतर होगा, औसत विभव, यहां पर क्या लिखेंगे? औसत विभव, ठीक है। तो W बराबर आवेश गुणे औसत विभव। भैया W बराबर आवेश कितना दिया गया है? Q, औसत विभव कितना है? V बटे दो, भैया यही तो है। तो क्या हम इसको लिख सकते हैं? अब जरा ध्यान से देखो, इसको हम लिख सकते हैं W बराबर एक बटे दो Q into we. भैया ये कार्य निकल के आया, क्या यही कार्य स्थितिज ऊर्जा कही जाएगी? हाँ, यही कार्य ही स्थितिज ऊर्जा कही जाएगी। मैंने बताया था जो कार्य किया जाता है, जो ऊर्जा व्यय की जाती है, वही तो स्थितिज ऊर्जा है। तो लिखेंगे यही कार्य चालक में क्या रहता है, यही कार्य चालक में, चालक में स्थितिज ऊर्जा के रूप में, स्थितिज, स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित रहता है, संचित रहता है। समझ गए? यही कार्य जो है W, यही चालक में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित रहता है, इसलिए हम कह सकते हैं स्थितिज ऊर्जा U बराबर क्या होगा, एक बटे दो Q इंटू we. कार्य ही स्थितिज ऊर्जा है। W अगर एक बटे दो क्यू वी है तो भैया स्थितिज ऊर्जा U बराबर भी एक बटे दो Q इंटू वी होगी। बस अब यहां पर एक बात समझ लो, Q की जगह पर क्या लिखेंगे, मैंने अभी सूत्र आपको याद करवाया था, Q बराबर C इंटू we. क्या Q बराबर C इंटू we हम जानते हैं, हम जानते हैं Q बराबर क्या CV होता है, तो यहां पर Q की जगह पर CV लिख दो, इसलिए क्या बनेगा यहां पर ध्यान से देखोगे तो U बराबर में एक बटे दो Q की जगह पर CV लिखिए भाई, Q की जगह पर क्या लिखेंगे CV, और इंटू में बाहर V है ही, तो ये क्या बन जाएगा हाफ C और V और V मिलकर के V स्क्वायर, U बराबर हाफ सी वी स्क्वायर। भाई यही तो आपका फार्मूला होता है, यही तो आपका फार्मूला होता है आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा का, जो सबसे फेमस फार्मूला है U is equal to एक बटे दो सी वी स्क्वायर या U is equal to half C V square. ये आपको याद होगा और आज हमने आपको डेरिवेशन करके दिखा दिया है। अब मैं एक मिनट में दोबारा इस डेरिवेशन को करके दिखाने वाला हूं। ये तो मैंने विस्तार से लिखा है, आपको समझाया है, इस वजह से इतना समय लगा, लेकिन इतना समय का डेरिवेशन थोड़ी है। पांच मिनट, पांच नहीं तीन मिनट में, तीन नहीं दो मिनट में कर डालोगे भाई। कैसे कर डालोगे अभी मैं आपको करके दिखाता हूं। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और फिर मैं आपको ये करके दिखाता हूं, ठीक है। तो आज अब हम लोग क्या करने वाले हैं, इस डेरिवेशन को दो मिनट में करने की कोशिश करेंगे। कैसे? क्योंकि अब हम लोग समझ तो पहले से चुके हैं। मैं इसको मिटा देता हूं, दोबारा आपको करके दिखाता हूं क्या करना है। ये सब लिखकर नहीं भाई, लिखोगे तो देखो विधिवत समय लगेगा ही लगेगा। आपको कॉन्सेप्ट अगर समझना है तो कॉन्सेप्ट उतने में ही समझा सकते हो दो मिनट में। क्या कॉन्सेप्ट है आपके पास? हमें पता है कि स्थितिज ऊर्जा निकालनी है। भैया स्थितिज ऊर्जा निकालनी तो स्थितिज ऊर्जा का मतलब है कार्य। कार्य का सूत्र क्या है? तो सबसे पहले शुरुआत कर दो, किया गया कार्य, कार्य बराबर में है, कार्य बराबर में है आवेश गुणे औसत विभव, आवेश गुणे औसत विभव, यही तो है भैया, आवेश गुणे औसत विभव। लेकिन औसत विभव है कितना, पहले ये निकाल के रखना चाहिए था। तो हमें यहाँ पर पता है V बटे दो होगा औसत विभव। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, W बराबर आवेश की जगह पर Q, औसत विभव की जगह पर V बटे दो।
ठीक है। अब यार यहां पर क्या करना है, W बराबर एक बटे दो Q इंटू we लिखिए, और यही कार्य स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित रहता है, इसलिए हम कहेंगे अतः स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज, स्थितिज ऊर्जा U बराबर में क्या होगा, एक बटे दो Q इंटू we. हमें पता है भाई, क्या पता है, Q बराबर में CV होता है, तो यहां पर Q की जगह पर CV रख दो, तो एक बटे दो Q की जगह पर CV और ब्रैकेट के बाहर भी V, तो U बराबर में एक बटे दो CV स्क्वायर। और भैया यही तो फार्मूला है। बताइए कितना समय लगा, एक मिनट का समय लगा है भाई। डेरिवेशन थोड़ी कठिन है, ये करना थोड़ी कठिन है, समझना थोड़ा आसान। करने के लिए मैंने आपको समझाने के लिए समय लिया था। समझना थोड़ा कठिन होता है, करना कठिन नहीं होता। और अगर आप लंबे समय तक याद रखना चाहते हैं तो भैया समझना बहुत जरूरी है, समझना बहुत जरूरी है। ये बात आप ध्यान कर लीजिए, ये बात आप समझ लीजिए कि आपको समझने की जरूरत है, हर एक डेरिवेशन को समझने की जरूरत है, आपको याद करने की जरूरत नहीं है। तो आज की क्लास में भैया बस इतना ही रखेंगे। मुझे यकीन है कि आपको ये क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक किए बिना मत जाइएगा यार, एक कमेंट करके जाइएगा कि आपको हमारी क्लासेस कैसी लगती हैं। देखिए आपके लिए हम पसीना बहा रहे हैं, आपके लिए हम मेहनत कर रहे हैं, तो आप इतना तो कर ही सकते हैं कि इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ भी भेज सकते हैं, क्योंकि उनसे भी कह सकते हैं कि भाई अगर फिजिक्स समझना है तो यहां आइए, एक प्यारा सा चैनल है ARYA COACHING, इस पर आइए, अच्छी तरीके से फिजिक्स के कॉन्सेप्ट को समझिए, फील करिए और फिजिक्स से प्यार करिए, ठीक है। तो ये क्लास, ये चैनल आपको बहुत ही बेनिफिशियल साबित होने वाला है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, मैं दावे के साथ कहता हूं। लेकिन आपके सपोर्ट की मुझे जरूरत है, इसलिए मुझे सपोर्ट बच्चों जरूर करिएगा, शेयर करिएगा अपने इस वीडियो को, लाइक करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट जरूर लिख करके भेजिएगा कि आपको हमारी क्लासेस कैसी लगती हैं, ठीक है। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। चलो अगली क्लास में मिलते हैं किसी एक और नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, अपनी पढ़ाई करते रहिए।